तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा कि वांगलिंग ने यहाँ वार गॉड टेंपल से निकलने का फैसला कर लिया था, जिसके लिए वो अपने साथियों का इस्तेमाल करते हुए मैप और बाकी की चीजें जोड़ना शुरू कर देता है। लेकिन वापसी आते वक्त अचानक ही वांगलिंग की मुलाकात एक अनजान पावरफुल वॉरियर से हो चुकी थी, जो कि मिस जीजोंग और वार गॉड टेंपल की एक एल्डर भी है। अब आगे तो नेक्स्ट एपिसोड की शुरुआत बिल्कुल उसी सीन से शुरू होती है जहां वो एल्डर वोंगलिंग से कहती है कि मेरी ग्रैंड डॉटर की सोल ब्लड को मुझे वापस कर दो। ये कहती है वो एल्डर काफी ज्यादा तेजी के साथ मूव करते हुए वोंगलिंग के पास आ गई थी, जहां पर वोंगलिंग उस एल्डर की रफ्तार देखकर तो सरप्राइज हो गया था। साथ ही वोंगलिंग हैरान होते हुए कहता है कि मैं नहीं जानता कि आपकी ग्रैंड डॉटर कौन है, क्या आप उसका नाम बताना चाहोगे? जिस पर वो एल्डर बताती है कि मेरी ग्रैंड डॉटर है जी होंग। जिस पर वोंगलिंग जवाब देते हुए कहता है कि ठीक है, मैं जी होंग का सोल ब्लड तुम्हें देने के लिए राजी हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे पहले यहाँ से एक हजार मील दूर जाना होगा। जो सुनकर तो उस एल्डर ने गुस्से के साथ वहां पर अपनी बहुत सारी एनर्जी रिलीज कर दी थी और वो एक बार फिर से तेजी के साथ मूव करते हुए सीधा वोंगलिंग के पीछे आ गई, जहां वो एल्डर वोंगलिंग से कहती है कि तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं, ऑलरेडी मुझे जी होंग ने सब कुछ बता दिया है। तुम ही वो इंसान हो जो कि मेरे वार गॉड टेम्पल के तीन डिसाइपल्स को सेलेस्टियल बैटलफील्ड से जिंदा लेकर बाहर आया। मैं बिल्कुल इस बारे में बात नहीं करना चाहती कि कैसे तुमने माली की बॉडी पर कब्जा किया, बल्कि मैं तो तुम्हारी जान लेने के हक में भी नहीं हूँ, तो तुम्हें मुझसे घबराने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन वोंगलिंग अभी भी अपनी बात पर अकड़ा रहा। वो कहता है कि मुझे माफ कर देना, जब तक मैं यहाँ से एक हजार मील दूर नहीं चला जाता तब तक मैं आपको सोल ब्लड नहीं दे सकता। जिस पर वो एल्डर मुस्कुराते हुए कहती है कि इस बात का कोई फायदा नहीं, तुमने ऑलरेडी देख लिया कि मेरी रफ्तार कितनी ज्यादा तेज है, अगर तुम यहाँ से एक हजार मील दूर चले गए भी तो मैं कुछ ही सेकंड के अंदर तुम्हारे पास पहुंच सकती हूँ। लेकिन चूंकि मैंने तुम्हें बताया कि मेरा तुम्हें मारने का कोई इरादा नहीं, इसलिए तुम अपनी ये ख्वाहिश पूरी कर सकते हो। जो सुनकर वोंगलिंग ने तो फौरन वहां से तेजी के साथ दूसरी तरफ रवाना होना शुरू कर दिया था और वो अपनी पूरी तेजी के साथ एक हजार मील के सफर को तय कर लेता है। जिसके बाद वोंगलिंग एक जगह पर रुककर जी होंग का सोल ब्लड निकालते हुए एल्डर से कहता है कि जैसे मैंने आपसे वादा किया था मैं ये सोल ब्लड आपको वापस कर रहा हूँ। ये कहते हुए वोंगलिंग ने सोल ब्लड को वापस करते हुए दोबारा आगे की तरफ रवाना होना शुरू कर दिया। पीछे की तरफ हम देखते हैं कि उस एल्डर को भी आखिरकार सोल ब्लड मिल चुकी थी। वो अपने मन में कहती है कि ये लड़का तो फाउंडेशन बिल्डिंग की सिर्फ मिडिल स्टेज पर है, लेकिन फिर भी मानना पड़ेगा कि इसका दिमाग बहुत ही शातिर है। दूसरी तरफ वोंगलिंग जो कि आगे की तरफ बढ़ते हुए अपने मन में कह रहा था कि मैं नहीं जानता कि वो औरत सच कह रही थी या झूठ, लेकिन फिर भी मैं उस पावरफुल कल्टीवेटर के पास रहकर अपनी जान को रिस्क पर नहीं डाल सकता था, इसलिए वहां से निकलकर भागना ही सबसे ज्यादा समझदारी की बात थी। इसके बाद हमें कुछ दिनों बाद लुओ साइड का सीन दिखाया जाता है, जहां उनके अल्केमी हॉल में काफी ज्यादा तबाही मच चुकी थी। वहां का एक पावरफुल डिसाइपल ली की वक्त पर आकर उस फर्नेस को कंट्रोल कर देता है। साथ ही वो सवाल करते हुए पूछता है कि आखिर हमारे अल्केमी हॉल में ये तबाही किसने मचाई, जिस पर वहीं पर मौजूद कुछ डिसाइपल बताती है कि मिस ली बुआन यहाँ पर एक हेवनली पिल क्रिएट कर रही थी, लेकिन अचानक एक चोर अंदर घुस आया जिसने वो हेवनली पिल यहाँ से चुरा ली। वो चोर असल में बेस बदलने में काफी ज्यादा माहिर था, इसीलिए वो यहाँ पर घुस पाया।
ये सब बातें जानकर तो लीकिंग को काफी जरा गुस्सा आ गया, इसलिए वो अपने साथियों को लेकर उस चोर की तलाश करने के लिए रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ सीन शिफ्ट होकर जंगल में मौजूद वोंगलिंग पर आ गया था, जो कि फायर नेशन की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वहां पर एक ऑक्शन हाउस होगा, जिस ऑक्शन हाउस में से वोंगलिंग को यहाँ का मैप मिल सकता है और इसी मैप का इस्तेमाल करके वोंगलिंग अपने घर जा पाएगा। वोंगलिंग अभी यही सब सोचते हुए आगे की तरफ बढ़ ही रहा था, तभी अचानक हम देखते हैं कि उस पर किसी ने हमला कर दिया, जो कि कोई और नहीं बल्कि लीकिंग और उसके साथी ही थे। वोंगलिंग तो यहाँ पर अपने सामने अनजान लोगों को देखकर हैरान होते हुए कहता है कि क्या मैं जा सकता हूँ कि आखिर तुम लोग मुझ पर हमला क्यों कर रहे हो, जिस पर लीकिंग और उसके साथी खुद को फाइट के लिए तैयार करते हुए कहते हैं कि तुम हमें बेवकूफ नहीं बना सकते, हम जानते हैं कि तुमने ही Heavenly Pearl चुराई थी, बेशक तुमने अभी दोबारा से अपना रूप बदल लिया होगा, लेकिन हम तुम्हें जाने नहीं देंगे। जो सुनकर तो वोंगलिंग भी अब समझ चुका था कि उसके पास फाइट करने के अलावा कोई रास्ता नहीं, लेकिन तभी अचानक हम देखते हैं कि वहां पर एक लड़की ली बुवान आ गई। ली बुवान जो कि दिखने में बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी, वोंगलिंग भी तो कुछ सेकंड तक उससे अपनी नजरें हटा नहीं पाया। और दोस्तों यही लड़की हमारी सीरीज की मेन हीरोइन होने वाली है, जो कि यहाँ पर आते साथ ही अपने ब्रदर ली किंग से कहती है कि उसे छोड़ दो, ये वो लड़का बिल्कुल भी नहीं। ली किंग भी अपनी बहन की बातें सुनते हुए आखिरकार समझ गया था, इसलिए वो फौरन वोंगलिंग से माफी मांगते हुए कहता है कि प्लीज मुझे माफ कर देना, मेरा नाम है ली किंग और मैं लुओ सेक्ट से बिलोंग करता हूँ। हमारे सेक्ट में एक चोरी हो चुकी थी जहाँ हम लोग एक चोर की तलाश कर रहे थे। शायद मैंने गलत फहमी में तुमसे कुछ ज्यादा ही रूडली बात कर ली, अगर हो सके तो प्लीज मुझे माफ कर देना। जो सुनकर वोंगलिंग भी खुद को शांत कराते हुए कहता है कि ठीक है, तुम लोगों से गलत फहमी हो चुकी थी और मुझे कोई चोट नहीं आई, जिसकी वजह से मैं इस बात को पर्सनल नहीं लूंगा और मैं तुम लोगों को जाने देता हूँ। दूसरी तरफ हम इस ली वुआन को देखते हैं, जो कि वोंगलिंग को देखते ही समझ गई थी कि ये भी ऑक्शन हाउस जाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही उसकी बातों से हमें जानने को मिलता है कि मिस ली वुआन तो काफी ज्यादा सिंपल और क्यूट सी है, वो बाकी के कल्टीवेटर्स की तरह चालाक बिल्कुल भी नहीं। वो यहाँ पर वोंगलिंग से कहती है कि यकीनन तुम ऑक्शन हाउस जा रहे होंगे, मैं भी वहां पर आऊंगी, हो सकता है कि वहां पर हमारी मुलाकात हो जाए। जबकि वोंगलिंग तो उसे हैरान होते हुए देख रहा था और अपने बल में सोच रहा था कि आखिर इससे मुझसे मुलाकात क्यों करनी है। थोड़ी देर में मिस ली बुवान भी समझ चुकी थी कि उसने फ्लो फ्लो में ज्यादा ही कह दिया, इसलिए वो माफी मांगते हुए अपने दोस्तों को लेकर दोबारा उस चोर की तलाश करने के लिए रवाना हो जाती है। जबकि उन लोगों के जाने के बाद ही वोंगलिंग जानता रहा कि वो चोर तो यहीं पर पास में छुपा है, इसलिए वो अपनी कुछ एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए वहां जमीन पर एक ब्लास्ट कर देता है, जहां हम देखते हैं कि जमीन के अंदर से तो एक आदमी निकलकर फौरन बाहर आ गया, जिस आदमी का नाम सन था। और वो बाहर आते साथ ही कहता है कि प्लीज मुझे मारना मत, रुक जाओ, कोई गलत फहमी हो गई होगी तुम्हें। दूसरी तरफ वोंगलिंग को तो इस बात से कोई भी लेना देना नहीं था, इसलिए वो यहाँ पर मौजूद उस आदमी सन युवान को इग्नोर करते हुए वहां से आगे की तरफ चलना शुरू कर देता है। लेकिन सन युवान वोंगलिंग का पीछा करता जा रहा था, वो उसे अपने बातों में फंसाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वो वोंगलिंग से कह रहा था कि तुम काफी ज्यादा ताकतवर हो, वो लोग अभी भी मेरा पीछा करना नहीं छोड़ेंगे, इसलिए अगर मैं तुम्हारे साथ आऊंगा तो मैं महफूज रहूंगा। साथ ही वो इसी तरह से बातें करते हुए वोंगलिंग के साथ धीरे धीरे आगे की तरफ चलता जा रहा था, जबकि वोंगलिंग भी उसके इरादे समझ गया था कि ये आदमी मुझे लूटना चाहता है।
लेकिन लुटेरों को लूटना कोई ज्यादा बुरी बात नहीं, इसलिए वोंगलिंग अपने मन में सोच रहा था कि क्या इस आदमी के पास कुछ अच्छे ट्रेजर भी होंगे जो मेरे काम आ सकते हो। यही सोचते हुए आखिरकार वोंगलिंग यहाँ उस आदमी के सामने रुक गया और वो खुद का इंट्रोडक्शन करवाना शुरू कर देता है कि मेरा नाम है बाली एग और मैं वारगोड टेम्पल से हूँ। दूसरी तरफ मौजूद सनियून यहाँ पर खुद का इंट्रोडक्शन करवाने के बाद अपने मन में कहता है कि पता नहीं क्यों आखिर ये आदमी सिर्फ middle stage of foundation building पर है, लेकिन फिर भी इसके औरा से मुझे डर लग रहा है, जैसे कि ये मुझे जान से मार देगा, पर ये शायद मेरा वहम ही होगा। ये कहते हुए सनियुआन ने वोंगलिंग को दोबारा से फंसाना शुरू कर दिया था। वो वोंगलिंग से कहता है कि तुम्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे कि तुम आज से पहले कभी भी अपने सेट से बाहर नहीं निकले होगे। वोंगलिंग भी उसकी बातों का हाँ में जवाब देता जा रहा था, जो सब जानकर तो सनिवार को और भी ज्यादा खुशी हो रही थी। वो वोंगलिंग से कहता है कि यहीं पर पास में मौजूद एक गांव में टेलीपोर्टेशन पोर्टल है, मुझे लगता है कि तुम उसी का इस्तेमाल करके फायर नेशन की तरफ जाने की कोशिश करोगे, लेकिन मैं तुम्हें एक खास बात बताता हूँ, उस टेलीपोर्टेशन पोर्टल को इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें तीन स्पिरिट स्टोन देने होंगे, लेकिन मैं भी वहीं पर तुम्हारे साथ जा रहा हूँ और मेरा एक दोस्त भी, तो क्यों ना हम तीनों मिलकर जाए, क्योंकि अगर हम तीनों एक साथ टेलीपोर्टेशन पोर्टल का इस्तेमाल करेंगे तो हम तीनों को एक एक स्पिरिट स्टोन देना होगा और हमारा खर्चा कम होगा। असल में सलियून यहाँ पर वोंगलिंग को फंसाने की कोशिश कर रहा था। वो नहीं जानता कि इस बच्चे जैसी बॉडी के अंदर एक ऐसा इंसान मौजूद है जिसने इस दुनिया के सारे बेरहम चेहरे देखे हैं। वोंगलिंग जो कि सरियून के सारे इरादों को अच्छे से जानता रहा, फिर भी वो उसकी बात के साथ एग्री हो गया, जिस पर सरियून भी अपने बड़े भाई को मैसेज भिजवाते हुए एक जगह पर बुला लेता है। साथ ही वो यहाँ पर हंसकर वोंगलिंग से कह रहा था कि मैं तुम्हारे लिए ये सब कुछ इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर तुम ना होते तो लोअर सेक्ट वाले अब तक मुझे मार चुके होते। और यही सब कहते हुए सन युआन यहाँ पर वोंगलिंग को अपने साथ वोल्केनो माउंटेन्स की तरफ लेकर जाना शुरू कर चुका था, जहाँ रास्ते में चलते हुए सन युआन अभी भी यूं ही बड़बड़ाते हुए वोंगलिंग को बहकाने की कोशिश कर रहा था। आखिरकार अब वोंगलिंग भी तंग आ गया, इसलिए वो कहता है कि वैसे ये वोल्केनोस काफी ज्यादा अच्छी जगह है, अच्छी जगह किसी को जात से मारने के लिए, उसकी ट्रेजर छीनने के लिए और उसकी बॉडी को दफनाने के लिए, जिसका बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा। सन युआन तो वोंगलिंग की ये बातें सुनकर हैरान होते हुए कहता है कि ब्रदर तुम आखिर ये किस तरह की बातें कर रहे हो। अभी अचानक यहाँ पर सन युआन का बड़ा भाई लियोग भी बहुत ही तेजी के साथ आ गया, जिसने आते साथ ही अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए वोंगलिंग को जकड़ लिया। वोंगलिंग यहाँ पर लियो को देखकर समझ गया कि अच्छा तो ये वही इंसान है जिसको सन युआन ने एक मैसेज भेजा था। जबकि दूसरी तरफ लियोग भी यहाँ पर सवाल करते हुए पूछता है कि क्या ये वही है जिस पर सन युआन जवाब देते हुए कहता है कि हाँ ब्रदर ये वही बकरा है जिसकी मदद से मैं लीबुआन और लीकिंग से खुद को बचा पाया, हम इसका इस्तेमाल करके एक सोल बॉडी बना पाएंगे। ये दिखने में भी काफी जरा हैंडसम और पावरफुल लग रहा है, तो तुम क्या कहते हो, क्या हम इसे अपना पपेट बना ले? जो सुनकर लियोग यहाँ पर वोंगलिंग से कह रहा था कि बच्चे बर्थडे के लिए तैयार हो जाओ। और ये कहते साथ ही लियोग ने यहाँ पर अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए वहां पर एक बहुत बड़ा एनर्जी स्कल भी बना लिया था। लेकिन तभी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वांगलिंग ने भी गुस्सा होते हुए अपनी रेड थंडर एनर्जी को एक्टिवेट कर लिया, जिसके साथ ही वो गुस्से में बोलता है कि मरो। और वांगलिंग की ये डाई कहते साथ ही हम देखते हैं कि अचानक लियोग वहीं पर तड़पते तड़पते जमीन पर गिरकर मारा गया।
ये देखकर तो सन यूआर काफी ज्यादा डर गया। वो हैरान होते हुए कहता है कि आखिर ये कैसे पॉसिबल है, और वो डर के मारे खुद को बचाने के लिए वहां पर अर्थ हाइडिंग टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए जमीन में घुसकर वहां से भागना शुरू कर देता है। वांगलिंग उसे इतनी आसानी के साथ जाने नहीं देने वाला था। वो यहाँ पर लिंजुआन को बाहर निकाल कर उससे कहता है कि इस कल की एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लो, जबकि वो खुद सन यूआर का पीछा करने के लिए रवाना हो गया। पीछे बचा लिंजुआन ला चाहते भी उस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। जबकि ये करने के बाद लिंजुआन अपने आसपास देखते हुए कहता है कि वांगलिंग तो यहाँ से काफी दूर चला गया, मेरे पास भागने का अच्छा मौका है। ये कहते हुए लिंजुआन भी वहां से भागने ही वाला था, लेकिन तभी अचानक हम देखते हैं कि रेड थंडर एनर्जी उस पर आकर गिर जाती है, जिसके बाद वो डरते हुए कहता है कि मैं तो मजाक कर रहा था, मैं वापस आ रहा हूँ। दूसरी तरफ वॉगलिंग जो कि अभी भी सन यूआर का पीछा कर रहा था, वो अपने बल में कहता है कि अगर मुझे ये अर्थ हाइडिंग टेक्निक मिल गई तो ये आगे मेरे काफी ज्यादा काम आ सकती है, इसलिए मुझे कुछ भी करके सन यूआर को पकड़ना ही होगा। जबकि दूसरी तरफ सन यूआर जो कि जमीन के अंदर नीचे तेजी के साथ आगे की तरफ बढ़ते हुए अपने बल में यही सोच रहा था कि आखिर वो लड़का किस तरह का मॉन्स्टर है, क्योंकि उसने सिर्फ एक ही वर्ड के साथ मेरे भाई को जान से मार दिया। क्या वो लड़का एक निर्वाणा स्टेज का वॉरियर है या फिर उससे भी ज्यादा, मुझे नहीं मालूम, मुझे खुद को बचाना ही होगा। यहाँ सन यूआर इसी तरह से डर के मारे आगे की तरफ चलता जा रहा था, जबकि उसका ध्यान सामने की तरफ ला होने की वजह से वो अचानक नीचे की तरफ लावा में गिरने ही वाला था, लेकिन लास्ट मोमेंट पर वो खुद को बचा लेता है। ऊपर मौजूद वांगलिंग भी यहाँ पर सन यूआर को फॉलो करते हुए आखिरकार उस लावा पूल तक पहुंच चुका था। दूसरी तरफ सन यूआर को आगे का रास्ता समझ नहीं आ रहा कि उसे किस तरफ जाना चाहिए। वांगलिंग भी यहाँ सन यूआर के पीछे पहुंच चुका था, लेकिन इससे पहले कि वो सन यूआर की तरफ बढ़ता, अचानक वो महसूस करता है कि लावा में हलचल हो रही है। जो देखते ही वो वहीं पर मौजूद एक चट्टान के पीछे जाकर छुप गया। वो जानना चाहता था कि आखिर लावा में ऐसी कौन सी चीज मौजूद है। सन यूआर को भी उस चीज के बारे में मालूम हो चुका था, लेकिन तब तक काफी ज्यादा देर हो चुकी थी, क्योंकि हम देखते हैं कि अचानक एक एनर्जी निकलते हुए सन यूआर को जकड़ लेती है और वो उसे नीचे लावा की तरफ खींच रही थी। सन यूआर चाहकर भी खुद को छुड़वा नहीं पा रहा था। वॉगलिंग इस मौके का फायदा उठाते हुए सन यूआर के स्टोरेज बैग को फौरन छीन कर वहां से भागना शुरू कर देता है। वॉगलिंग नहीं जानता था कि आखिर लावा के नीचे क्या मौजूद है, लेकिन उसे जल्द से जल्द यहाँ से निकलना होगा। यही सोचते हुए वॉगलिंग अभी आगे की तरफ बढ़ता ही जा रहा था, तभी अचानक उसके सामने एक फायर बीस्ट आ गया, जिसने वॉगलिंग को अपने सामने देखकर अपने फायर से उस पर अटैक कर दिया था। वॉगलिंग भी उसके फायर अटैक को रोकने के लिए अपनी रेड थंडर एनर्जी का इस्तेमाल करता है, लेकिन यहाँ वॉगलिंग को जानने को मिला कि उसकी red thunder energy in fire beast के सामने कुछ भी नहीं कर पा रही, उसे यहाँ से भागना ही होगा, इसके अलावा उसके पास कोई रास्ता नहीं। ये बात सोचते हुए वॉगलिंग ने यहाँ पर लिजुआर का इस्तेमाल करते हुए पास की एक दीवार को तोड़ दिया था, जिसका इस्तेमाल करके वो यहाँ से निकलना चाहता है। पर इससे पहले कि वॉगलिंग ऐसा कर पाता, अचानक वहां पर और भी कुछ फायर बीस्ट आ चुके थे, जो कि अपनी एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए वॉगलिंग को चारों तरफ से घेरना शुरू कर चुके थे। लिजुआन भी इस अच्छे मौके का फायदा उठाकर वॉगलिंग को बाय बाय कहते हुए वहां से भागकर चला गया। जबकि दूसरी तरफ देखते ही देखते कई सारे बीस्ट ने वॉगलिंग को अपनी फायर एनर्जी से चारों तरफ से घेर लिया और वॉगलिंग एक फायर लावा बॉल में कैद हो गया, जिस फायर लावा बॉल को वो फायर बीस्ट घसीटते हुए सीधा लावा के अंदर ले गए थे। वॉगलिंग अभी भी अंदर सीधा सलामत है। वो कल्टीवेशन फॉर्म में बैठकर अपने कॉन्शियस का इस्तेमाल करते हुए उस लावा बीट को पेनिट्रेट कर चुका।
जहाँ बाहर उसे देखने को मिलता है कि ये लावा के अंदर की दुनिया है, जहाँ आसपास और भी कई सारे लावा बॉल्स मौजूद थे और उनमें से हर एक और में एक ही कल्टीवेटर बैठा हुआ था जो कि इस वक्त होश में नहीं। वॉगलिंग भी सिर्फ इसलिए होश में रह पाया क्योंकि उसके पास एट शेयर पल है। वॉगलिंग यहाँ का ये सारा नजारा देखकर बहुत ही ज्यादा हैरान था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये बीस्ट यहाँ पर मौजूद इतने सारे कल्टीवेटर्स को कैद करके क्यों रख रहे हैं। साथ ही वो ये बात भी देखकर हैरान था कि आखिर इनमें से मौजूद ये हर एक फायर बीस्ट कितना ज्यादा ताकतवर है, इनमें से हर एक की पावर निर्वाणा वॉरियर से ज्यादा है। और अचानक ही हम देखते हैं कि वहां पर मौजूद सारे के सारे फायर बीस्ट किसी के सामने झुकने शुरू हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे कि उनका किंग सामने आ रहा हो और सामने की तरफ से आने वाला कोई किंग नहीं बल्कि एक फायर एट्रीब्यूशन एनर्जी थी, जिस एनर्जी को सेंस करते साथ ही अचानक एशियन पल भी एक्टिवेट हो गया। वॉगलिंग तो यहाँ पर अपने एशियन पल को अचानक से एक्टिवेट होता हुआ देखकर काफी ज्यादा सरप्राइज हो गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये कर क्या रहा है। अभी अचानक दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उस फायर एट्रीब्यूशन ने वहां पर मौजूद एक एक वॉरियर को एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया था। साथ ही वो धीरे धीरे वॉगलिंग की तरफ भी बढ़ता जा रहा है, लेकिन यहाँ पर वो फायर एट्रीब्यूशन जैसे ही वॉगलिंग के पास पहुंचा पूरे की पूरा किस्सा ही पलट गया, क्योंकि इस बार वॉगलिंग को वो एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा बल्कि उल्टा Heavenly Pearl ही उसे एब्जॉर्ब कर रहा है। जो देखकर तो वो फायर एट्रीब्यूशन एनर्जी खुद को बचाने की अपनी पूरी कोशिश करती है। इवन कि वो फायर बीस्ट भी गुस्सा होकर यहाँ वॉगलिंग पर हमला करना चाहते थे, लेकिन हेवनली एशियन पर्ल वॉगलिंग को प्रोटेक्ट कर रहा था। साथ ही साथ वो देखते ही देखते उस फायर एट्रीब्यूशन को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से Heavenly Pearl का डिजाइन भी बदल चुका था। साथ ही उसका कलर भी अब फायर एट्रीब्यूशन का हो चुका है। वॉगलिंग को ये सब देखकर कुछ भी समझ नहीं आ रहा, लेकिन दूसरी तरफ उन फायर बीस्ट का गुस्सा देखकर वॉगलिंग समझ चुका था कि अब उसे यहाँ से भागना ही होगा। ये सोचते साथ ही वॉगलिंग बिल्कुल ऐसे ही करने की कोशिश करता है, जबकि दूसरी तरफ वो फायर बीस्ट भी वॉगलिंग का पीछा इतनी आसानी के साथ नहीं छोड़ने वाले थे और वो भी यहाँ पर वॉगलिंग को फॉलो करना शुरू कर देते हैं, जिसके साथ ही हमारा ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है।